अस्सलाम वालेकुम welcome back to my YouTube channel. जी तो न्यू आने वाले व्यूअर्स सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएँगे complete कटिंग और कमीज़ की स्टिचिंग कि हम कमीज़ को किस तरह से स्टिच करते हैं। पहले हम कमीज़ की स्टिचिंग सिखाएँगे और कटिंग वाली वीडियो आप लास्ट पर भी देख सकते हैं या फिर चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जाकर देख सकते हैं। सबसे पहले हमने साढ़े तीन इंच इसकी चौड़ाई ली और साढ़े छः इंच हमने गले की लंबाई ली और इस तरह हमने मार्क कर लिया। अब हमने थोड़ा सा गले को गोल कट कर लिया और ये निशान लगा लिए। अब कोई भी आप इस तरह से गोल कैप लेकर किसी भी बॉटल की इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं डिज़ाइनिंग को, क्योंकि हमने डिज़ाइनिंग वाला गला बनाना है। पहले गले की गोल शेप देकर इस तरह फिर आप किसी भी बॉटल की कैप लेकर उसकी मदद से आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं डिज़ाइन को। इस तरह से हमने डिज़ाइन ड्रॉ कर लिया। अब हम इसको कट कर लेंगे तो हमारी कटिंग नहायत ही खूबसूरत हो जाएगी। आप देख सकते हैं इस तरह से किनारे किनारे से हम सारा गले को कट कर लेंगे। और अब हमने जो एक्स्ट्रा मार्जिन की लाइन ड्रा की थी वहाँ से हम कटिंग कर लेंगे। ये हमारा गला कट हो गया। अब हमें इसे एक एक्स्ट्रा फैब्रिक पर चिपकाना है। इस्त्री की मदद से अच्छे से इसको चिपका लें और साइडों से जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है वो आप कट कर लें। अब हमने इस तरह गले को इस तरह से जोड़ना है, यानी डबल करके ये सेंटर में से थोड़ा सा निशान लगा लें। और अब हमें गले की साइडों पर जितना भी कपड़ा है उसको फोल्ड करना है। इस तरह से गला एक्स्ट्रा कपड़े पर रेडी करें। और अब ये हमने जो छोटा सा निशान लगाया था गले के दरमियान में, वहीं से हम सिलाई लगा लेंगे इस तरह से कमीज़ के ऊपर रखकर। अब हमने जो डिज़ाइनिंग वाला गला कट किया था उसके साइडों पर हमने इस तरह से मशीन चला लेनी है और सिलाई लगा लेनी है। इस तरह से सिलाई लगाते जाएं। जितनी सफाई से आपकी सिलाई लगेगी उतनी उतनी ही सफाई से आपका डिज़ाइन जो है वो खूबसूरती से बनकर तैयार होगा। इस तरह से डिज़ाइन के सारे किनारों पर आप अच्छे से सिलाई लगा लें। हमने जो गले के दरमियान में सिलाई लगाई है इसका मकसद ये था ताकि गला इधर उधर ना हो और बिल्कुल गोल हमारी गला जो है गुलाई उसकी अच्छे से आ जाए। अब हम इसको पहले सीधा कट करेंगे और इस तरह से हम छोटे छोटे कैंची की मदद से कट लगा लेंगे।
अब हमें इस गले को उल्टाना है, यानी इसका जो हमने डिज़ाइन है उसको बाहर निकालना है और फिर उसके बाद आपने अच्छे से इस्त्री की मदद से प्रेस करके डिज़ाइन को बिठा लेना है। डिज़ाइन को इस तरह बाहर निकालने के बाद, अच्छी तरह से प्रेस करने के बाद हमने मशीन की मदद से डिज़ाइन के किनारे किनारे पर सिलाई लगा लेनी है। पहले अच्छे से डिज़ाइन को प्रेस कर लें और ये देखें अब गला प्रेस हो चुका, डिज़ाइन हमारा सारा अच्छे से आ चुका। अब हमें डिज़ाइन के किनारे किनारे पर ही सिलाई लगानी है ताकि हमारे गले की अच्छे से फिनिशिंग आ जाए। इस तरह से सारी आप सिलाई लगा लें। अब हमारा गला रेडी हो चुका। अब हमें इसके बैक साइड से इसको जोड़ना है ऊपर तीरे की सिलाई लगाकर। तीरे की सिलाई लगाने के बाद अब हमें बैक गला कट करना है। हम थोड़ा सा गले को इस तरह से गुलाई की शेप में कट कर लेंगे और पिछले गले पर हमने जो कपड़ा लगाना है वो यूँ हमने अरेबी कट करना है। और आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने कपड़े को फोल्ड करके बैक गले पर अटैच कर दिया। इस तरह हमारे बैक गले की सिलाई जो है वो अच्छे से आएगी। ये देखिए आप फिनिशिंग देख सकते हैं किस तरह अगले गले के किनारे के साथ ही बैक जो गला है वो जुड़ा है। इस तरह अब हम बैक गले पर सिलाई लगा लेंगे। ये हमारी बैक नेक भी तैयार हो चुकी। अब हमें बाजू को अटैच करना है। इस तरह आप बाजू के दरमियान में छोटा सा कट लगा लें और कंधे पर रख कर उसको सिलाई लगा लें। इस तरह अब मैं दूसरी साइड से भी सिलाई लगा लूँ, लगा लूँगी। हमेशा जब बाजू को कंधे के साथ अटैच करना हो तो दरमियान से सिलाई लगाकर दोनों साइडों से अटैच करते हैं। अब आप ये देख सकते हैं, ये दूसरा बाजू मैं अटैच कर रही हूँ और इसी तरह ये हमारे दोनों बाजू कंधे के साथ अटैच हो चुके। अब हमें बाजू की स्टार्टिंग से यानी बाजू के होल को हमने थोड़ा सा इस तरह से अंदर देकर सिलाई लगानी है। हमारे बाजू जहाँ से स्टार्ट होता है वहाँ से हमारा ये रेडी हो जाएगा। अब दूसरे बाजू पर भी इस तरह से आप थोड़ा सा कपड़ा अंदर करें और तकरीबन एक एक इंच के कपड़े को अंदर देकर सिलाई लगा लें। अब इस तरह हमने इस बाजू को चाहें तो आप माप लें या फिर अंदाजे से भी आप सिलाई लगा सकते हैं। हमेशा सिलाई को पहले जब शुरू करें तो पक्का कर लें, इस तरह से फिर सिलाई जो है वो उधड़ेगी नहीं। अब इस तरह सिलाई लगाकर आपने फिटिंग की सिलाई लगानी है। वीडियो गौर से देखिए, जिस तरह मैं फिटिंग की सिलाई लगा रही हूँ आपने भी सेम उसी तरह उसको फॉलो करना है।
ये कंधे की सिलाई जहाँ से स्टार्ट होती है वहीं से हमारी फिटिंग अच्छी आती है। ये यहाँ से थोड़ा सा डीप कर लेंगे और ये हम जहाँ पर सिलाई को ख़त्म कर रहे हैं उसको ज़रा गौर से देखें। इस तरह थोड़ा सा हमने सीधा करना है। अक्सर लड़कियाँ जो होती हैं वो ये गलती करती हैं कि फ़िटिंग की सिलाई उनकी अच्छी इस वजह से नहीं आती, वो कंधे की जानिब से उनकी सिलाई अच्छी तरह नहीं होती और जहाँ पर सिलाई ख़त्म होती है फ़िटिंग की वहाँ से उनको सिलाई नहीं लगानी आती। जहाँ फ़िटिंग की सिलाई ख़त्म होती है तो वहाँ पर हमें थोड़ा सा इस तरह रख कर अपनी मशीन को जो है सिलाई को ख़त्म करना होता है इस तरह से। जी, अब हमारी फ़िटिंग की सिलाई लग चुकी, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हमारी फ़िटिंग आई है। इसको अच्छे से प्रेस कर लें। ये हमने अच्छे से इसको प्रेस कर लिया है। अब बाजू पर भी अच्छे से इस्त्री की मदद से बाजू को भी फिक्स कर लें। अब ये हमारी रह गई है घेरे की सिलाई और काज हमने अब इसके जो है वो सिलाई हमने करनी है। तो इसको आप देख सकते हैं, इसके बेहतरीन तरीका ये होता है, आप अच्छे से इस कपड़े को प्रेस करें और इस्त्री की मदद से फिक्स कर लें। ये देखें, अब मैंने जितना जितना कपड़ा आ, मैंने सिलाई लगानी है, जितने जितने कपड़े पर मैं इस, इस तरह इस्त्री की मदद से उसको प्रेस करूँगी। पहले एक जानिब से इस तरह प्रेस किया और फिर इसी तरह दूसरी तरफ से भी कपड़े को लेकर प्रेस कर दिया। ये इस तरह हमारा कपड़ा फिक्स हो जाता है और फिर हमारे घेरे की चौड़ाई कम या ज़्यादा नहीं होती और हमें सिलाई लगाने में भी कोई दिक्कत पेश नहीं आती। इस तरह से ये हमने अच्छे से इस्त्री की मदद से कपड़े को बिठा लिया और अब हमें सिलाई लगाने में ज़रा भी मुश्किल पेश नहीं होगी। अब इसी तरह दूसरी साइडों से भी आप अच्छे से इस्त्री की मदद से कपड़े को फिक्स कर लें, जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरह। आपकी जितनी अच्छी कटिंग होगी उतनी अच्छी आपकी स्टिचिंग होगी। जब कमीज़ अच्छे से उसकी चौड़ाई, उसकी लंबाई, कटिंग अच्छी तरह से हो जाए फिर कमीज़ को सिलाई करना कोई मुश्किल बात नहीं होती। अगर कमीज़ की कटिंग ही कम या ज़्यादा हो जाए तो फिर कमीज़ को कट करना, स्टिच करना भी बहुत ही मुश्किल होता है। अब इस तरह से आप अच्छे तरह से कमीज़ की साइडों से और नीचे घेरे को भी अच्छी तरह से प्रेस कर सकते हैं। और इसके बाद हमने जब कमीज़ को अच्छी तरह से प्रेस कर लिया तो हमने कमीज़ की अब स्टिचिंग करनी है। अब हमने साइडों पर सिलाइयाँ लगानी हैं। यहाँ पर सिलाई से पहले मैं एक बात आपको बता दूँ, हमारे पास इस तरह हमने इस तरह की मदद से जब कपड़ा हम फिक्स कर लेंगे तो हमारे पास जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा हम इस तरह कट कर लेंगे।
ये देखें, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लें और फिर सिलाई हमारी बहुत ही खूबसूरती से लगेगी। अब हमने सिलाई स्टार्ट कहाँ से करनी है, ये देखें, ऊपर से इस तरह थोड़ा थोड़ा कपड़ा अंदर की जानिब फोल्ड करते हुए हमने सिलाई लगानी स्टार्ट कर देनी है। जहाँ से ये जॉइंट होता है वहीं से हमने सिलाई को स्टार्ट करना है और पहले हमने थोड़ी सी सीधी सिलाई लगानी है इस तरह, और फिर हमने इस तरह कपड़े को सीधा करके सिलाई लगानी शुरू कर देनी है। और इस तरह जहाँ पर हम यहाँ से अब हमने फिर इसको जॉइन करना है और अच्छे से सिलाई को हम लगाएंगे और फिर आगे चलेंगे। और इस तरह आप अपनी कमीज़ की चारों जानिब अच्छे तरह से सिलाई लगा लें, घेरे पर भी और साइडों पर भी। तो अब हमारी कमीज़ बिल्कुल इन सिलाइयों के बाद रेडी हो जाएगी। और अब आप देख सकते हैं, पहले सीधी फिर थोड़ी सी मोड़े इस तरह, आप देख सकते हैं वीडियो में ऐसे। फिर आप मशीन चला लें और अच्छी तरह से सिलाई लगा लें। अब हमने कमीज़ की साइडों पर, यानी ये साइडों की दूसरी सिलाई लगानी है, ये ऑप्शनल होती है, चाहें तो आप लगा लें, चाहें तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching my video and don't forget to subscribe this channel, like this video. अल्लाह हाफिज़। आप ये देख सकते हैं किस तरह से खूबसूरती से हमारी कमीज़ की सिलाई आई है। ये गला और नीचे इसकी खूबसूरती से किस कदर हमने ये सिलाई की है आप देख सकते हैं। इसलिए मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए और आसान सिलाई के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह हाफिज़।